हेलो दोस्तों, मैं विजय पटेल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Dabang classes में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं संविधान के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं में पूछे ही जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। और इस वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर दें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, अंडमान और निकोबार समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? आपसे पूछा गया है अंडमान और निकोबार समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। पहला ऑप्शन है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय, दूसरा ऑप्शन है कलकत्ता उच्च न्यायालय, तीसरा ऑप्शन है मद्रास उच्च न्यायालय और चौथा ऑप्शन है दिल्ली उच्च न्यायालय। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कलकत्ता उच्च न्यायालय। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह कलकत्ता उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, लक्षद्वीप किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? आपसे पूछा गया है लक्षद्वीप किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। पहला ऑप्शन है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय, दूसरा ऑप्शन है कलकत्ता उच्च न्यायालय, तीसरा ऑप्शन है मद्रास उच्च न्यायालय और चौथा ऑप्शन है केरल उच्च न्यायालय। तो आपको बताना है कि लक्षद्वीप इनमें से किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, केरल उच्च न्यायालय। लक्षद्वीप केरल हाईकोर्ट के अधिकार क्षेत्र में आता है और वर्तमान में केरल हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं एस मणिकुमार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, नीति आयोग कब अस्तित्व में आया? आपसे पूछा गया है नीति आयोग कब अस्तित्व में आया। पहला ऑप्शन है एक जनवरी 2015, दूसरा ऑप्शन है एक अप्रैल 2015, तीसरा ऑप्शन है एक अप्रैल 2015, चौथा ऑप्शन है एक दिसंबर 2015। तो आपको बताना है कि नीति आयोग कब अस्तित्व में आया। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, एक जनवरी 2015 को। नीति आयोग एक जनवरी 2015 को अस्तित्व में आया था। नीति आयोग भारत के थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है और नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चार, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन था? आपसे पूछा गया है उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन था? पहला ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा ऑप्शन है राजेश, राजेंद्र प्रसाद, तीसरा ऑप्शन है के एम मुंशी और चौथा ऑप्शन है फजल अली। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, फजल अली। उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे और राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पाँच, किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था? आपसे पूछा गया है किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था।
तो पहला ऑप्शन है चौवालीसवां संविधान संशोधन, दूसरा ऑप्शन है बयालीसवां संविधान संशोधन, तीसरा ऑप्शन है बाईसवां संविधान संशोधन और चौथा ऑप्शन है चौबीसवां संविधान संशोधन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, बयालीसवें संविधान संशोधन। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था और बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था और इसे लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक छः, कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग से संबंधित है? आपसे पूछा गया है कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग से संबंधित है। पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 280, दूसरा ऑप्शन है अनुच्छेद दो सौ बासठ, तीसरा ऑप्शन है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ और चौथा ऑप्शन है अनुच्छेद दो सौ चौवालीस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, अनुच्छेद 280। अनुच्छेद 280 का संबंध वित्त आयोग से है। वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सात, भारत में सार्वजनिक लोक लेखा समिति का गठन कब हुआ था? आपसे पूछा गया भारत में सार्वजनिक लोक लेखा समिति का गठन कब हुआ था। पहला ऑप्शन है 1932 में, दूसरा ऑप्शन है 1925 में, तीसरा ऑप्शन है 1921 में और चौथा ऑप्शन है 1943 में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, 1921 में। भारत में सार्वजनिक लोक लेखा समिति का गठन 1921 में हुआ था। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, संविधान के अनुसार लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं? आपसे पूछा गया है संविधान के अनुसार लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं। पहला ऑप्शन है 545, दूसरा ऑप्शन है पाँच सौ बावन, तीसरा ऑप्शन है पाँच सौ इक्यावन, चौथा ऑप्शन है 550। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पाँच सौ बावन। संविधान के अनुसार लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है और लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की संख्या दो होती है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, प्रारंभ में सर्वोच्च न्यायालय के निर्धारित जजों की संख्या कितनी थी? आपसे पूछा गया है जब सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई उस समय सर्वोच्च न्यायालय में निर्धारित जजों की संख्या कितनी थी? पहला ऑप्शन है नौ, दूसरा ऑप्शन है ग्यारह, तीसरा ऑप्शन है आठ और चौथा ऑप्शन है सात। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, आठ। प्रारंभ में सर्वोच्च न्यायालय में निर्धारित जजों की संख्या आठ थी और वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़कर चौंतीस हो गई है। तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दस, पंचायती राज व्यवस्था का निर्माण किस संशोधन के द्वारा हुआ? आपसे पूछा गया है पंचायती राज व्यवस्था का निर्माण किस संशोधन के द्वारा हुआ। पहला ऑप्शन है तिहत्तरवें संशोधन, दूसरा ऑप्शन है चौहत्तरवें संशोधन, तीसरा ऑप्शन है अठहत्तरवें संशोधन और चौथा ऑप्शन है छिहत्तरवें संशोधन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, तिहत्तरवें संशोधन। पंचायती राज व्यवस्था का निर्माण तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा हुआ था और सर्वप्रथम पंचायती राज की शुरुआत राजस्थान के नागौर जिले से हुई थी और पंचायती राज का वर्णन संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है, इसे भी आप याद रखें। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, भारत में राज्यपाल पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आपसे पूछा गया है भारत में राज्यपाल पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। पहला ऑप्शन है पच्चीस वर्ष, दूसरा ऑप्शन है तीस वर्ष, तीसरा ऑप्शन है पैंतीस वर्ष और चौथा ऑप्शन है चालीस वर्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पैंतीस वर्ष। भारत में राज्यपाल पद के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बारह, लोकसभा का संसद सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? आपसे पूछा गया है लोकसभा का संसद सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है। पहला ऑप्शन है पच्चीस वर्ष, दूसरा ऑप्शन है तीस वर्ष, तीसरा ऑप्शन है पैंतीस वर्ष और चौथा ऑप्शन है चालीस वर्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, पच्चीस वर्ष। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष होती है और भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए भी न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, अरुणाचल प्रदेश किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? आपसे पूछा गया है अरुणाचल प्रदेश किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। पहला ऑप्शन है गुवाहाटी उच्च न्यायालय, दूसरा ऑप्शन है कलकत्ता उच्च न्यायालय, तीसरा ऑप्शन है मद्रास उच्च न्यायालय और चौथा ऑप्शन है केरल उच्च न्यायालय। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, गुवाहाटी उच्च न्यायालय। अरुणाचल प्रदेश गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है और वर्तमान में गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं सुधांशु धुलिया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, समानता के आधार पर भेदभाव पर प्रतिबंध भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के तहत आता है? पहला ऑप्शन है जीवन जीने का अधिकार, दूसरा ऑप्शन है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीसरा ऑप्शन है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और चौथा ऑप्शन है समानता का अधिकार। तो प्रश्न है आपसे, समानता के आधार पर भेदभाव पर प्रतिबंध भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के तहत आता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, निम्न में से कौन सा भारतीय संसद का स्थायी सदन है? आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा भारतीय संसद का स्थायी सदन है। पहला ऑप्शन है लोकसभा, दूसरा ऑप्शन है विधानसभा, तीसरा ऑप्शन है विधान परिषद और चौथा ऑप्शन है राज्यसभा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, राज्यसभा। राज्यसभा भारतीय संसद का स्थायी सदन है और इसे संसद का उच्च सदन भी कहा जाता है। राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या दो सौ पचास होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को MP police exam 2016, 2017, NTPC exam 2016, 2017, 2021 और जेल प्रहरी एग्जाम 2018, 2020 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर्स के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की PDF file Telegram group join करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? आपसे पूछा गया है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? पहला ऑप्शन है भारत का राष्ट्रपति, दूसरा ऑप्शन है भारत का प्रधानमंत्री, तीसरा ऑप्शन है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और चौथा ऑप्शन है भारत का उपराष्ट्रपति।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, भारत का राष्ट्रपति। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, निम्न में से कौन सी भाषा सभी यूरोपीय भाषा की जननी है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सी यूरोपीय भाषा, इनमें से कौन सी भाषा सभी यूरोपीय भाषा की जननी है। पहला ऑप्शन है स्पेनिश, दूसरा ऑप्शन है संस्कृत, तीसरा ऑप्शन है अंग्रेजी और चौथा ऑप्शन है फ्रांसीसी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, संस्कृत। संस्कृत भाषा सभी यूरोपीय भाषाओं की जननी है और संस्कृत भारत की सबसे प्राचीनतम भाषा है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक अठारह, अनुदान की मांग के लिए मतदान किया जाता है। चार ऑप्शन और आपको बताना है कि अनुदानों की मांग के लिए मतदान किसके द्वारा किया जाता है। पहला ऑप्शन है मुख्य चुनाव आयुक्त के द्वारा, दूसरा ऑप्शन है केवल लोकसभा द्वारा, तीसरा ऑप्शन है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा और चौथा ऑप्शन है केवल राज्यसभा द्वारा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, केवल लोकसभा द्वारा। अनुदानों की मांग के लिए मतदान केवल लोकसभा के द्वारा किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, पुलिस, कृषि और सिंचाई भारतीय संविधान की किस सूची से संबंधित है? आपसे पूछा गया है पुलिस, कृषि और सिंचाई भारतीय संविधान की किस सूची से संबंधित है। पहला ऑप्शन है संघीय सूची, दूसरा ऑप्शन है समवर्ती सूची, तीसरा ऑप्शन है केंद्र की अपशिष्ट शक्तियां, चौथा ऑप्शन है राज्य सूची। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, राज्य सूची। पुलिस, कृषि और सिंचाई भारतीय संविधान की राज्य सूची से संबंधित है और राज्य सूची भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत आती है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बीस, अप्रत्याशित स्थितियों में राष्ट्रपति द्वारा उपयोग किया जाने वाला फंड कौन सा है? आपसे पूछा गया है अप्रत्याशित स्थितियों में राष्ट्रपति द्वारा उपयोग किया जाने वाला फंड कौन सा है? पहला ऑप्शन है भारत की आकस्मिक निधि, दूसरा ऑप्शन है भारत का समेकित कोष, तीसरा ऑप्शन है आपातकालीन निधि और चौथा ऑप्शन है भारत का सार्वजनिक खाता। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, भारत की आकस्मिक निधि। अप्रत्याशित स्थितियों में राष्ट्रपति द्वारा उपयोग किया जाने वाला फंड है भारत की आकस्मिक निधि और भारत की आकस्मिक निधि अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत वर्णित है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक 21, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संगठन से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? आपसे पूछा गया है सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संगठन से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 124, दूसरा ऑप्शन है अनुच्छेद 136, तीसरा ऑप्शन है अनुच्छेद 147 और चौथा ऑप्शन है अनुच्छेद 142। तो आपको बताना है सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संगठन से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, अनुच्छेद 124। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संगठन से संबंधित जो प्रावधान है वह अनुच्छेद 124 के अंतर्गत दिए गए हैं। और वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं एस ए बोबड़े, अरविंद शरद बोबड़े। तो इन्हें आप याद रखें और यह भारत के सैंतीसवें सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं, याद रखें आप इन्हें। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, एक स्वायत्त निकाय के रूप में भारतीय संसदीय समूह का गठन किस वर्ष में किया गया? आपसे पूछा गया है एक स्वायत्त निकाय के रूप में भारतीय संसदीय समूह का गठन किस वर्ष में किया गया? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरपन, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ उनपचास और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उन्नीस सौ उनचास में। उन्नीस सौ उनचास में संसदीय समूह का एक स्वायत्त निकाय के रूप में गठन किया गया था। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, निम्न में से सरकार को नियंत्रित करने के लिए जब वह साधारण नियमों का पालन भी नहीं करता, विपक्ष के सदस्यों द्वारा कौन सी असाधारण युक्ति का प्रयोग किया जाता है? प्रश्न है, निम्न में से सरकार को नियंत्रित करने के लिए जब वह साधारण नियमों का पालन भी नहीं करता तब विपक्ष के लोग सदस्यों द्वारा कौन सी असाधारण युक्ति का प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है पॉइंट ऑफ ऑर्डर, दूसरा ऑप्शन आधे घंटे की चर्चा, तीसरा ऑप्शन है विशेष उल्लेख और चौथा ऑप्शन है लघु अवधि की चर्चा। तो यहाँ आपसे प्रश्न है, सरकार को नियंत्रित करने के लिए जब वह साधारण नियमों का पालन नहीं करती है तो विपक्ष के सदस्यों द्वारा कौन सी असाधारण युक्ति का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, पॉइंट ऑफ ऑर्डर। विपक्ष के सदस्यों के द्वारा सरकार को नियंत्रित करने के लिए जब वह साधारण नियमों का पालन भी नहीं करती है तब पॉइंट ऑफ ऑर्डर का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौबीस, प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? आपसे पूछा गया है प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? पहला ऑप्शन उन्नीस सौ तिरानवे में, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ संतानवे में, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ निन्यानवे में और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ पंचानवे में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, उन्नीस सौ तिरानवे में। प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पच्चीस, जनहित याचिका की अवधारणा कहाँ से उत्पन्न हुई है? आपसे पूछा गया है जनहित याचिका की अवधारणा कहाँ से उत्पन्न हुई है? पहला ऑप्शन है इंग्लैंड, दूसरा ऑप्शन है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, तीसरा ऑप्शन है रूस और चौथा ऑप्शन है आयरलैंड। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। जनहित याचिका की अवधारणा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से उत्पन्न हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक छब्बीस, संविधान के अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? आपसे पूछा गया है संविधान के अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पहला ऑप्शन है ढाई सौ, दूसरा ऑप्शन है दो सौ चालीस, तीसरा ऑप्शन दो सौ पैंतालीस और चौथा ऑप्शन है दो सौ साठ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, दो सौ पचास। संविधान के अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या दो सौ पचास होती है और राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की संख्या बारह होती है, इसे भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, भारत के चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? आपसे पूछा गया है भारत के चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ पचपन और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ साठ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो 1950 में। भारत के चुनाव आयुक्त, चुनाव आयोग की स्थापना 1950 में हुई थी और भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुकुमार सेन थे, तो इनका नाम भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 28, लोकसभा को इस रूप में भी जाना जाता है। चार ऑप्शन और आपको बताना है कि लोकसभा को इसमें से किस रूप के रूप में भी जाना जाता है। पहला ऑप्शन है आम सदन, दूसरा ऑप्शन है जनता का सदन, तीसरा ऑप्शन है हाउस ऑफ लॉर्ड्स और चौथा ऑप्शन है प्रतिनिधियों का सदन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, जनता का सदन। लोकसभा को जनता के सदन के रूप में भी जाना जाता है और इसे सदन संसद के निम्न सदन के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 29, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी चाहिए? आपसे पूछा गया है राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी चाहिए। पहला ऑप्शन है 25, दूसरा ऑप्शन है 30 वर्ष, तीसरा ऑप्शन है 35 वर्ष और चौथा ऑप्शन है 21 वर्ष। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, 30 वर्ष। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष होना चाहिए। राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम सीमा 250 होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक 30, भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यकाल कितना होता है? आपसे पूछा गया है भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यकाल कितना होता है। पहला ऑप्शन है 6 साल, दूसरा ऑप्शन है 4 साल, तीसरा ऑप्शन है 5 साल और चौथा ऑप्शन है 10 साल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3, 5 साल। भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यकाल 5 साल का होता है और राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु सीमा 35 वर्ष होती है। चलिए आगे चलते हैं। दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। और यदि आप लोगों को MP police exam 2016, 2017, jail प्रहरी एग्जाम 2018, 2020, ntpc exam 2016, 2017, 2021 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।